उधर शाहबुद麼 की रहाई पर स्यास्त शुरू हो गई है बीजेपी नेता सुशील मोदी ने आरोप लगाया है कि लालू और नितीष की मिली भग से शाहबुद्धी ने और क्या कहा और क्या आरोप लगाया बात की हमारे समवादा तर ब्रजंपान डेने जेल से ही निकलते ही शहाबोदीन ने कहा प्रस्तितियों के मुख्य मंत्री है नितीश कुमार हमारे साथ बीजे पीनेता सुसील मोदी हैं सर ये बयान प्रस्तितियों के मुख्य मंत्री है नितीश कुमार ने देखिए उन्होंने क्या का मुझे नहीं मालूम है लेकिन उनकी जो रिहाई हुई है ये लालो और रीस दोनों की मिली भगत का परिणाम है अने था उनको हाई कोट से बेल नहीं होता हाई कोट ने फरवरी महिने में निर्देश दिया था कि राजीव रोशन हत्याकांड के अंदर 9 महिने के अंदर ट्रायल पूरा किया जाए त जेल में रहकर और आतंकर भै का महुल पैदा कर सकता है कि शाबुदीन ने ये आइना दिखा दिया नितिश कुमार को कि हम सबसे मजबूत हैं आप प्रस्तितियों के मुख्यमंत्री बने हुए इसमें कहनी की क्या बात है उतरों ने सिद करी दिया कि मैं जो चौंगा वही ह होगा और जेल से बाहर निकल गए हमाईसा सुसिल मोदी हैं इन्हों इसाब तोर पर बताया है कि सरकार और लालो यादो की मिली भगत से ही शाबुदीन बाहर निकले है उद्धर अरजिडिय अदेश लालु प्रसाद यादों ने अपने अंदाज में पूरे मामले पर है आप लोग ये बहुत ब्याकुल है नितिश और कांगरेश पार्टी और हमारा महागरवन्दन का सरकार है पार्टी अलग-अलग है नेता अलग-अलग है तो हर सदस अपना नेता के पर ती कुछ बोलेगा कि नहीं बोलेगा एक तरफ जहां शाबुद्दीन पर सियासी बयानबाजी तेज है वहें 11 साल बाद जेल से बाहर आने से ये शाबुद्दीन का परिवार बेहत खुश है क्या मता हूं बहुत कुछ है खुशी है और हम यह नहीं है पुरे जिलेवासियों को बहुत कुछ हो रही है बहुत इंचार के बाद वह घर आरहे हैं और खासकर अपने गाउं तो वो तेरा साल के बाद आ रहे हैं तो अब मैं जुबा से क्या बियान करूँ उसे बहुत खुशी है और अपके पजिए पिस दे जेल गाएंगे थे जी उन्हें तो फसाया गया था अब जुबा से बहुत खुशी है तो दुबा से बहुत खुशी है तो दूसे तरफ अपने तीन बेटों को खोच चुके बुजब माबाप की पत्राई आके गम के सागर में डूब गई है इस परिवाने का भी नहीं सोचा था एक तरफ खुशी है शहाबुद्दीन के समर्था की जशन में डूबे हैं धोल नगाले बजाये जा रहे हैं लोगों के हाथों में फूलों का गुल दस्ता है लेकिन इन तस्वीरों के पीछे का सच बेहद कड़वा है तस्वीरों में नजर आ रहे हैं से बुजुर्ग दंपत की आंगा गम में डूबी हैं इनसाफ के इंतजार का अंत ऐसा होगा इन्होंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था बूढे माबाप उस दिन को याद कर आज भी सिहर उठते हैं जब उनके तीन बेटे हमेशा के लिए मौत की नीम सोगए कोड के फैसले के बाद इनका कानून से विश्वास उठ गया है सीवान में 16 जून 2014 को नगर थाने के डिएवी मोड ओवर बिज के पास बाइक सवार बदमाशों ने राजीव रोशन की गोली मार कर हत्या कर दी थी इतना ही नहीं रोशन के दो भायों पर भी तेजाब से हमला किया गया और फिर उनकी मौत हो गई अपने बेटों को खोने का गम चंद्रकेश्वर प्रसाद और चंदा बावो की आखो में साफ देखा जा सकता है कोड से शहाबुद्दीन को जमानत मिल गई है और अब इस परिवार को अपने दिव्यांग बच्चे की चान का डर सता रहा है इंसाफ के इंतजार में पत्राई आखों के सामने खाफ के साथ गम का सहलाब है सिवान से आकाश के साथ बेरो रिपोर्ट इंडिया 24-7